अप सभी अच्छे होंगे मैं आर्टी आप सभी का अपने परिवार फिजिक्स कुरू पर हारदिक स्वागत करती हूँ जिस पे हम फिजिक्स के साथ साथ अब ग्रजुएशन के लिए केमिस्ट्री भी पढ़ते हैं और आज के हमारी ये क्लास है बीएस्टी सेकंड इयर के ल हरती है और फिर उसके बाद हमने इसमें पढ़े हैं कुछ कंपांब्स में हमने तीं पढ़ चुके हैं अब यह सवाल है कि इसमें कितने कंपांट हो रहे हैं वह कहा हम न कपेशिएम परमेगनेट पॉटेशिम डाइक्रोमेट और क्रोमाइल क्लोराइड जैसे 3 compounds पढ़े हैं अब इसमें हमें चुकी Compound रहे हैं 3 ही रह रहे हैं कौन-कौन से एक तो हमारे цен पहला ही टॉपिक है क्या है titanium dioxide और एक हमारा है समें Vanadium Pentaoxide और एक है समें जो हमारा करोमियम- औॉकसाइड तो यह छे ечение?' चबांट्स हैं। जो हमें पढ़ने हैं। तीन हमारे रह रहे हैंkick हम आज करेंगे। और जो हमें killer कंपांट्स्थव तो होते हैं za लेकिन हम छे marketing कंपांग्स रहे हैं वहाँ जो हैं आप TiO2, अब TiO2 में हम क्या करेंगे, जैसे हमने last time पे कुछ compounds पढ़े थे, ऐसी हम इसमें करेंगे, पहले क्या करेंगे, method of preparation, फिर क्या करते हैं, हम इनकी properties पढ़ते हैं, properties पढ़ते हैं, और फिर क्या करते हैं, हम इनके uses पढ़ते हैं, तो इसमें हम titanium dioxide की method of preparation पढ़ेंगे, पहले हम इसमें दो या तीन ही method पड़ते हैं क्योंकि एक तो यह भी चीज होती है कि आपके university कौन सा method आपका valid करती है और जो मैं method कराती हूं आपके यह बिल्कुल easy भी होते हैं यह easy समझ में आ जाते हैं तो इसमें जो हमारा पहला method है कि इसका titanium dioxide बनाने के लिए वो क्या है इसमें हम titanium dioxide बनाते हैं titanium tetra chloride के उसमें ammonium hydroxide में mix करके क्या titanium tetra chloride को ammonium hydroxide में react करते हैं तब क्या बनता है हमारा वो हम देखेंगे इसमें तो इसमें जो सबसे पहला point आप डालेंगे कि इसमें titanium dioxide में वो हमारा point होगा method of preparation titanium dioxide कैसे बनता है titanium dioxide कैसे बनता है अभी बताया titanium tetra chloride को ammonium hydroxide के साथ जो हम react कराते हैं तब इसमें सबसे पहले क्या बनता है इसमें सबसे पहले बनता है titanium tetra hydroxide फिर जब हम उसको heat करते हैं तो तब हमारा main compound बनता है titanium dioxide तो इसमें देखो इसमें क्या लिखेंगे इसमें reaction जो है last turn पे भी मैंने आपको बताया था जो main होता है इसमें reaction होती है जो theory होती है वो आपकी main नहीं होती जब आपने reaction सही की है तो आप theory भी 100% सही ही लिखोगे तो इसमें क्या है हमारा titanium tetra chloride लेंगे इसमें और इसमें क्या mix करेंगे इसकी reaction किसके साथ करेंगे हम इसकी reaction करते हैं हम ammonium hydroxide के साथ ammonium hydroxide क्या होता है ammonium hydroxide देखो क्या करेंगे आप इन दोनों की reaction कराएंगे क्या बनेगा इसमें जब हम इनकी reaction कराते हैं तो यहाँ से बनता है हमारा titanium tetra hydroxide क्या बनेगा titanium tetra hydroxide titanium tetra hydroxide बन गया अब आप इसमें देखो जो reaction है वो हमारी balance नहीं है अब देखो यह titanium ले लिया और यहाँ पर हमने hydroxy group ले लिया अब क्या बचे हमारे यह वाले बचे क्या NH4 बचा और CL बचा तो यहाँ से release हो जाएगा NH4 CL कितना NH4 CL अब CL के कितने molecules हैं 4 molecules है CL balanced हो गया CL balanced हो गया तो अब यहाँ पर देखो NH4 कितने हो गई हाँ से NH4 हो गई हाँ पर 4 हो गई यहाँ पर कितने malls हैं यहाँ पर 1 mall है तो यहाँ पर 4 आ जाएगा कितना आ जाएगा 4 तो यानि कि यहाँ से क्या लेंगे हम 4 molecules of ammonium hydroxide 4 molecules of ammonium hydroxide के लेंगे तो OH कितने हो जाएगे यहाँ पर 4 OH हो जाएगे और 4OH हमारे यहाँ पर titanium के साथ react करके यहाँ पर क्या बनाएंगे titanium tetrahydroxide अब यह तो बनगे हमारा titanium tetrahydroxide अब जो main compound है वो तो हमारा titanium dioxide है अब यह कैसे बनेगा इसमें जो हमारा titanium tetrahydroxide बननेगा इसमें इस वाले atom को हम इस वाले titanium tetrahydroxide को heat प्रोवाइड कराएंगे क्या करेंगे गरम कर देंगे इसको गरम कर दिया क्या बनेगा main compound बनेगा main compound क्या है TiO2 TiO2 अब इसमें TiO2 जो बन गया अब यहाँ पर OH कितने हैं यहाँ पर OH है हमारे 4 Ti के साथ 2 O तो यहाँ से release हो गए अब H कितने बचे 4 तो यहाँ से H बचे हुए हैं और 2 O बचे हुए हैं तो 4 H और 2 O क्या मिलके बनाएंगे यह बनाएंगे 2 molecules बनाएंगे water के किसके बनाएंगे water के molecules अगर आप इसमें language लिखना चाहते हो तो इससे आप ऐसे लिखोगे when we react titanium tetra chloride with ammonium hydroxide then it will form titanium tetra hydroxide on heating titanium tetra hydroxide it will give titanium dioxide and loose molecule of water 2 molecules of water तो यह चीज हो गए है हमारी clear अब इसमें आप compounds के नाम लिख लीजिए इसमें कि यह क्या है हमारा यह हमारा titanium tetra chloride क्या है titanium tetra chloride क्या है यह क्या है यह NH4OH होता है हमारा ammonium hydroxide react करके क्या बनाया हमने TIOH का 4 जिसे क्या कहते हैं titanium tetra hydroxide तो यह मेन हो गए हमारा अब इसके बाद हमने टाइटेनियम tetra hydroxide को जब heat प्रोवाइड कराई तो क्या बन गया टाइटेनियम डायोकसाइड तो यह चीज हो गई clear तो यह था हमारा क्या first method of preparation जिसमें हमने क्या किया पहले titanium tetra chloride की reaction हमने किस से कराई ammonium hydroxide से जिससे हमारा क्या बना titanium tetra hydroxide जिसको गरम करने पर हमारा main compound बन गया main compound क्या है हमारा titanium dioxide तो यह हो गया first method of preparation अब दूसом factacy and kineticm । हमने इसे बना लिया ammonium hydroxide से अब इसमें हम क्या करेंगे इसको hydroize कर देंगे ti cl4 ti cl4 को ही जब हम hydroize करेंगे पहले तो हमने यह मिला दिया ammonium hydroxide क्या बना दिया ammonium hydroxide तो एक की निकल गए और यहां से क्या बना arrange का प्र अब एक पॉइंट है इसमें जब हम इसमें अमोंयम हाई्ड्रोकसाइड की जगे इसका क्या कर देते हैं हाइड्रोलाइस कर देते हाइड्रोलाइस कैसे करेंगे वाटर मिलाकर तो हिस में से तब भी ammonium tetrahydroxide बनेगा क्या बनेगा ammonium tetrahydroxide कैसे बनेगा second method में देखो क्या लेना है हमें titanium tetra chloride PICL4 और क्या लेना है hydrolyze करना है hydrolyze कैसे करेंगे on hydrolysis तो TICL4 अब क्या करेंगे इसमें hydrolyze कर देंगे कैसे water मिलाकर water से ही तो hydrolyze होती ही reaction अब आप पूछते हो कि oxidation कैसे होता है reduction कैसे होता है oxidation और reduction जो यह दो reactions है ना यह 12 की reactions है यह 12 में कराई जाती है जो reactions है अब आप पूछते हो कि oxidation कैसे होगा reaction में reduction कैसे होगा तो oxidation O से होता है reduction H से होता है hydrolysis होता है तो यह चीज़े चोटी-चोटी चीज़ें जो 12 में कराई जाती है को इतनी बड़ी चीज नहीं है कि आप समझ नहीं सकते क्या करेंगे इसकी रियक्ट कराएंगे किससे water molecule से क्या बनेगा हमारा titanium टेट्रा हाइड्रोकसाइड रियक्शन को क्या करेंगे अब हम balance करेंगे बैलेंस कैसे करेंगे टी आए तो हमारा देखो balanced है अब जो हमारा क्या molecules लेने 4 molecules लेने 4 molecules लेने के लिए यहां पर क्या कर देंगे 4 से multiply तो यहां से 4H हो जाएगा और 4OH हो जाएगा OH balanced हो गए अब यहां से क्या बचा हमारा 4H बचे हुए 4 ही CL बचे हुए तो यह हमारे एक साथ चले जाएंगे क्या बना लेंगे? HCl कितने molecules? 4 molecules तो यह चीज़ क्लियर हो गई इसमें क्या हो गया हमारा titanium tetrahydroxide बन गया अब जो next step है सेम ऐसे ही है क्या करेंगे अब इसको हम heat कर देंगे heat करने पर क्या बनाएगा हमारा TIO2 बनाएगा तो next step कैसे है इसमें? next step सेम यह है TIOH का 4 प्लस क्या करेंगे? प्लस नहीं heat करेंगे इसको तो क्या बन जाएगा? TIO2 और यहां से 2 molecules of water कैसे निकले 2 molecules of water यहां पे आपको clear हो गया होगा? तो यह थे हमारे क्या methods of preparation किसके? टाइटेनियम डाइओकसाइड के पहले हमने क्या किया? पहले वाले method में हमने ammonium hydroxide मिला है और दूसरे वाले method में हमने क्या क्या किया? इसका hydrolysis किया इसका screenshot ले लीजे अप सो लिए इसमें आगे करते हैं इसकी physical properties क्या करते है? physical properties अब जो physical properties होती है वो क्या क्या होती है, titanium dioxide की, जो हमारा titanium dioxide होता है, ये colorless होता है, colorless होता है और कैसा compound होता है, solid compound होता है, और ये water resistance भी होता है, क्योंकि ये water resistance है, तो इसका use हम किसमें कर सकते हैं, इसका use हम electronic devices की coating के लिए कर सकते हैं, जब water resistance है, electronic device पे इसकी क्या करेंगे, coating करेंगे, और अब क् लिखेंगे इसका melting point, melting point जो होता है, इसका mist होता है, यह 300 degree centigrade से भी above temperature पे उता है melt, क्या 300 degree centigrade से भी ज्यादा temperature पर कि इस temperature से भी ज्यादा इसका melting point होता है तो अब क्या लिखेंगे इसकी physical properties और प्र उसके बात क्या खरेंगे इसकी chemical properties, physical properties लिखिये इसकी इसमें किसी एक student का question था कि जो हमने potassium permagnate में equivalent weight निकाला था उसमें potassium permagnate की oxidation state में change कैसे किया था जो हमारी first year में या 12 में होती है वो reaction क्या balancing reaction होती है 12 में जो हमारी reactions होती है इनको हम क्या करते थे balance करते थे तो यह reaction हम balance करते थे किसके oxidation state किसकी reaction की तो उसमें जब हम change निकालते थे oxidation state में और फिर हम उसको product और add करके balance करते थे तो उसी तरीके से निकाल लिए हमने उसकी oxidation state कि इसकी potassium permagnate की एक बार निकाल के देख लेगे हम लेकिन पहले हम क्या करेंगे physical properties करेंगे इसकी titanium dioxide की तो पहला point क्या है इसमें अभी बताए आपको it is a colorless solid compound titanium dioxide is a titanium dioxide is a colorless solid compound कैसा है solid compound है titanium dioxide is a colorless solid compound second point क्या होगा it is water resistance second point क्या होगा इसका water resistance और इसकी coating electronic device के लिए की जाती है ये क्या हो जाएगा इसका titanium dioxide का use water resistant हो गया और क्या है melting point इसका क्या melting point तो melting point क्या होगा it will melt above 300 degree centigrade it will melt above 300 degree centigrade इससे भी 300 degree centigrade से भी जाएदा temperature पर क्या होगा melt होगा corn titanium dioxide तो ये हो गई इसकी physical properties अब इससे आगी क्या करेंगे हम इसकी करेंगे chemical प्रॉपर्टीज इससे नोट कीजिए आप chemical properties में इसमें हम क्या करेंगे कि chemical reaction कराएंगे कि से कराएंगे कुछ हम compounds लेंगे या कुछ हम क्या लेंगे different different compounds लेंगे और उसको हम क्या कराएंगे titanium dioxide के साथ react कराएंगे और फिर देखेंगे कि हमारे अलग-अलग क्या चीज़े बनाते हैं तो ये क्या आते हैं इसमें chemical properties में आते हैं chemical properties में हम इसमें सबसे पहले करेंगे cock powder के साथ जो हमारा cock powder होता है जब हमारा titanium dioxide के साथ react करता है तो हमें ये pure titanium देता है क्या देता है pure titanium और इससे क्या release हो जाती है carbon monoxide gas इसमें से release हो जाती है और हमारे पास pure titanium बसता है क्या बसता है pure titanium तो इसमें first point क्या लिखेंगे इसमें लिखेंगे इसमें coke powder के साथ reaction करेंगे reaction with coke powder reaction with coke powder coke powder के साथ reaction कैसे करेंगा अभी आपको बताया इसमें क्या मिलाएंगे coke powder मिलाएंगे coke powder मिलाने के बाद हमें ये इससे titanium की pure form मिल जाएगी और हमारा carbon monoxide इसमें से release हो जाएगा तो इसमें लिखेंगे coke powder will reduce ti o2 coke powder will reduce किसको reduce करेगा ti o2 को reduce करेगा और क्या बना लेगा प्योर टाइटेनियम और प्योर टाइटेनियम बना लेगा और क्या क्या रिलीज हो जाएगा इसमें से carbon monoxide क्या हो जाएगी इसमें से release देखें अब reaction कैसे करेगा यह जो हम क्या लेंगे ti o2 लेंगे ti o2 टाइटेनियम डाइट क्या करेंगे इसमें कोग पाउडर मिला देंगे कोग पाउडर सी होता है हमारा इसको क्या करेंगे रिड्यूस करेंगे रिड्यूस करेंगे तो यह क्या हो जाएगा ti जो होगा हमारा pure form में रिलीज हो जाएगा ti जो होगा हमारा pure आ जाएगा और जो हमारा o2 है यह हमारे two molecules c के साथ क्या release कर देगा two co2 molecules of carbon monoxide और यह गैस ही हमारी रिलीज हो जाएगी और यहां पर हमारा क्या बच जाएगा pure titanium बच जाएगा तो यहां से यह क्या है हमारा titanium dioxide है कि टाइटेनियम डायोकसाइड है कि यह क्या हमारा कॉक पाउडर है कि यह हमारा है pure form है किसकी टाइटेनियम की और यह तो सबको पता है CO क्या होता है CO क्या होता है CO होता है carbon monoxide carbon monoxide तो यह हो गई इसकी किसके साथ reaction कोक पाउडर के साथ reaction क्या करेंगे Tio2 में कॉक पाउडर मिलाएंगे pure हमें क्या मिलेगा titanium मिल जाएगा अब इसमें एक तो reaction होगी हमारी कोक पाउडर के साथ अगर हम इसमें कॉक पाउडर के साथ हेलोजन भी मिला दे तो क्या बना लेगा हमारा कोक पाउडर titanium dioxide और cock powder जब हमने reduce कर आया तो हमारा क्या बना pure form बन गे titanium की अगर हम इसके साथ halogen और जोड़ दें halogen कौन कौन से होते हैं fclv आ रहा है अगर ये और जोड़ दें तो हमारा क्या बनाएगा इसको note कीजिए आगे हम ये देखेंगे इसमें क्या है इसमें हमारा next point अगर हम cock powder के साथ साथ halogen भी मिला दें क्या कर दें halogen भी मिला दें तो यहाँ पे cock powder and halogen आ जाएगा cock powder and halogen अब halogen भी मिला के देखो इसमें क्या बनेगा पहले क्या लेना है हमें titanium dioxide language लिक लोगे आप reaction के basis पे क्या होती है हमारी पूरी language लिक्षी जाती है क्या करेंगे हम titanium dioxide में जब हमने क्या मिला है cock powder और halogen मिला है तो हमारा यह compound देगा अब क्या compound देगा वो भी देखेंगे हम आगे पहले क्या लेना है TiO2 इसमें क्या मिलाएंगे cock powder और क्या मिला देंगे हम इसमें halogen क्या मिला देंगे halogen अब किसी ने यह पूछा था हमने potassium permagnate में जो हमने acidic medium में reaction की थी उसमें two molecules ही क्यों लिये थे जो हमारी main reaction थी जब हमने main reaction को क्या किया था balance किया था तो हमारे वहां से two molecules आ रहे थे और उसी के basis पे हमने आगे की reaction की थी अब एक question यह था कि हमने NaNo2 से क्यों react किया इसको NaNo2 से मत कीजिए Na2SO3 से react कर लीजिए जो reactions होती है हमें हम उसमें compounds मिला के अलग-अलग chemical properties क्या होती है chemical properties का मतलब ही यह होता है कि हमारे main compound में हमने यह मिला दे यह होती है हमारी chemical properties और इसमें two molecules ही की हो लिए थे क्योंकि उससे हमारी reaction क्या और थी balance जब reaction balance नहीं होंगी तो गलत हो जाएगी reaction को balance करना भी बहुत जरूरी होता है तो यह क्या लेंगे अब TiO2, 2C और Cl2 कराएं हेलोजन के साथ reaction क्या बन जाएगा हमारा इसमें जो Ti है यह हमारे हेलोजन के साथ react कर लेगा अब यहां पर हेलोजन यहां पर TiCl2 नहीं बनाएगा क्या बनाएगा यहां से हमारा यहां से two molecules ले लीजे किसके Cl2 के जब हम यहां से इसके reaction इसके साथ कराएंगे तो यह हमारा titanium tetracloride बना लेगा क्या बना लेगा titanium tetracloride TiCl4 क्या बना लेगा TiCl4 और यहां से क्या रिलीज हो जाएगा पहले वाले reaction की तरह two molecules carbon monoxide के तो यहां से जब हम कोक पाउडर की हेलोजन के साथ reaction कराएंगे तो क्या बनेगा हमारे यहां पर titanium tetracloride यह क्या है मरड़ यह है titanium dioxide titanium dioxide है यह क्या है कॉक पाउडर है यह क्या है chlorine halogen है halogen लिख लिख लिजिए या chlorine लिख लिख लिजिए यहां से क्या बनाया हमेरा यह बनाया TICL4 titanium tetracloride titanium tetracloride यह तो पता है यह क्या होता है यह होता है हमारा carbon monoxide carbon monoxide तो यह reaction हमारी किस से होगई powder किसके powder कोक पाउडर और हेलोजन से तो यह होगई हमारी इसकी next वाली next कौनसी second chemical property हो गई पहले क्या किया था क्या था दूसरा क्या क्या था हेलोजन से किया था अब इसमें आगे क्या करेंगे हम एंफोटेरिक नेचर दिखाएंगे अगे अब amphoteric nature क्या होती है, amphoteric का मतलब भी वो होता है, जो हमारे compounds होते हैं, वो acid और base के साथ equally reacted रगे, उनके salt बना लेते हैं, तो ये होती है amphoteric nature, इसे note कीजिए, third क्या है इसकी, third है इसमें amphoteric nature, third chemical property क्या है इसकी, amphoteric nature, amphoteric का मतलब क्या बता है मैंने आपको, amphoteric का मतलब ही वो ही होता है, जो हमारे compound, acid और base के साथ equally react करके उनके salt बना लेते हैं, इसमें लिखो, ti-o2 is amphoteric compound, because it reacts with acid and base equally and form there, salts, ti-o2 is an amphoteric compound, कैसा है amphoteric? amphoteric को हिंदी में क्या कहते हैं? amphoteric को हिंदी में कहते हूं भैधर्मी, कैसा amphoteric compound है, और amphoteric compound कैसे होते हैं? क्योंकि acid-base के साथ equally react कर लेते हैं, because it reacts with acids and base equally, अइसे और बेस के साथ equally react करते हैं, और क्या करते हैं? and form there salt. salt बनाते हैं, कैसे बनाते हैं? अब हमें पहले क्या करना है? ti-o2 को पहले तो acid के साथ react कराएंगे, और फिर किसके साथ react कराएंगे? base के साथ react कराएंगे. पहले acid और base. acid base क्या होते हैं? I hope आप सबको यह पता होगा. यह बहुत छोटी-छोटी चीज़ें हैं. बहुत छोटी-छोटी हैं. इतनी छोटी हैं कि कोई explain नहीं कर सकता इसमें. acid के साथ react कीजिए ti-o2 को. acid क्या होता है? H2SO4 ले लीजिए. ti-o2 जब acid के साथ react करेगा, तो हमारा इसके साथ मिलकर इसका salt बना लेगा. क्या बनाएगा? salt बनाएगा. अब देखो यह तो हो गया ti-o-o. क्या हो गया? ti-o. अब यहाँ से यह h2 हैं. और यहाँ से दूसरा क्या? SO4 हैं. क्या है? SO4. अब यह इसका salt कैसे बनाएगा? जो यह ti-o है, यह इसके साथ मिलकर salt बना लेगा. क्या बना लेगा? salt. और क्या साल्ट बना लेगा? titanile sulfate. titanile sulfate. ti-o-so-4. यह हो गया? अब क्या बचा हैं हाँ से? यह एक molecule तो बचा oxygen का, two molecule hydrogen के, यह मिलके क्या बना लेंगे? water. क्या बना लेंगे? water. और इसका नाम क्या होता है? titanile sulfate. four है ना, तो क्या हो जाएगा? sulfate. acid के साथ react कर दिया. अब क्या करेंगे? इसकी reaction हम किसके साथ करेंगे? अब इसकी reaction कराएंगे हम base के साथ. इसको note कर लीजिए. अब base के साथ reaction कराएंगे इसकी. इसकी reaction किसके साथ कराएंगे? base के साथ. base में ले लीजिए. NOH. या KOH ले लीजिए. कुछ भी ले लीजिए. NOH लिया. अब क्या कराएंगे इसका? इसका क्या बना लेगा? ये salt बना लेगा. क्या बना लेगा? salt. अब कैसे करेगा ये? पहले तो इसके two molecules ले लीजिए. जब ये two molecules ले लेगा. इसके? NaOH के. तब ये कैसे react करेगा? आप देखो. NaOH के two molecules को आप खोल लीजिए. कैसे खोलेंगे इसको? NaOH. और NaOH. अब इसमें से एक molecule तो वाटर का रिलीज हो जाएगा. कैसे? एक OH और एक H मिलके क्या रिलीज हो जाएगा? एक molecule वाटर का रिलीज हो जाएगा यहाँ से. एक तो वाटर निकल गया. क्या बचा हमारा? Na2O और TiO2. कमबाइन हो जाएगे, क्या बना लेंगे? Na2 TiO3. sodium क्या बनाएगा? sodium titanate. क्या बनाएगा यहाँ से? Na2 Ti और दो molecule तो यहाँ है और एक molecule इदा रहे हैं. तो क्या हो जाएगा? O3. क्या हो जाएगा? O3. और यहाँ पर क्या है? sodium और यह क्या है? titanate. क्या है sodium titanate? तो यह हो जाएगा? क्या हो जाएगा? sodium titanate. तो यह क्या हो गई इसकी? पहले acid के साथ react करा है. फिर किसके साथ react करा है? बेस के साथ. यह चीज़ क्लियर हो गई. यहाँ से water molecule कैसे निकला? और Na2 O कैसे release हुआ है? इसे break कैसे किया हमने? तो यह क्या होगी? इसकी amphoteric nature. तो यहाँ पर क्या होती है? हम इसकी chemical properties में इतना ही अनफ होता है. अगर आप चाहें तो और भी chemical properties कर सकते हैं. और भी compounds के साथ react करा के देख सकते हैं कि हमारे different different क्या compounds बनते हैं? अब क्या हुआ इसमे? physical properties हो गई? chemical properties हो गई? क्या बचे इसमें? इसमें बचे आप uses. मैंने आपको बताया था कि यह जो हमारा titanium dioxide है, यह कैसा होता है? यह water resistant होता है. कैसा? water resistant. water resistant है, तो इसका use किसलिए कर सकते हैं? यह भी बताया था आपको. इसका use हम कर सकते हैं, electronic devices की coating के लिए. electronic devices की coating के लिए. तो सबसे पहला use तो यह हो गया. और यह कैसा है? compound कैसा है? यह colorless था. कैसा था? colorless या ऐसा भी कह सकते हो, colorless है या white है? जो colorless होते हैं, मतलब वो particular color नहीं दिखाते हैं, red हो गया, blue हो गया, green हो गया, brown हो गया, इस तरह की color नहीं दिखाते हूं, आप कैसे कह सकते ho, colorless को white हो कह सकते हो, अब यह board है. इस पर कोई color नहीं है, red नहीं है, blue नहीं है, green नहीं है, इस तरह की कुछ color नहीं है तो आप यह कैसे कह सकते हो colorless है या यह कैसा है white है कैसा है white है तो अब इसमें क्या करेंगे use करें यूज लिखेंगे इसके यह कहां कहां use होता है से पहले आप एक चीज सुनो जो हमारे पीछे हमने compounds किये कौन कौन से compound किये potassium permagnate कर चुके है potassium dichromate कर चुके हैं और Cr O2 Cl2 chromyle chloride भी कर चुके हैं तो यह जो तीन और compound अगर किसी के रह रहे हैं तो पीछे जाके उनको cover कर लीजिए और यहां से आज हमने क्या start किया titanium dioxide start किया है और इसको भी कीजिए तो इसमें पहला use क्या लिखेंगे हम यह कैसा है water resistant compound है और किसमें use होता है यह use होता है हमारी electronic devices में coating करने के लिए ताकि वह हमें shock न मारे लिखो इसमें it is a water resistant कैसा है water resistant जो हमारी watches होती है यह भी तो water resistant होती है जो wrist watch होती है यह water resistant होती है इनमें पानी चला जाए तो यह खराब नहीं होती तो ऐसे यह है titanium dioxide water resistant है water resistant है तो कैसे use किया जाएगा electronic devices की coating में and it is used and it is used in coating of electronic devices in coating of electronic devices किसमें यूज किया जाता है electronic devices की coating के लिए यूज किया जाता है second क्या होगा इसमें second होगा इसमें कि यह white color का solid compound है यह white color का solid compound है तो जो oil paints होते हैं उसमें ये white pigment की तरह यूज किया जाथा green pigment क्या हूता पिगमेंट कलर होता है क्या होता एक कलर तो यह जो 흡र्ल पेंट होते हैं जो क्या बाइट और जो होते यह तो शक्या यूज की अहिता गृंट lead acetate लेकिन वो कैसा compound है? वो poisonous compound है तो उसकी जगह हमने क्या यूज कर सकते है? इसमें titanium dioxide यूज किया जाता है क्योंकि ये poisonous नहीं है और जो lead acetate होता है वो poisonous compound, जहरिया होता है वो तो इसमें second point क्या लिखेंगे? second point जो होगा इसमें हमारा क्या होगा? in oil paint, TiO2 is used as a white pigment. लिखें, in oil paints, oil paints, TiO2 ये titanium dioxide नेम लिख लीजिए इसका, ये TiO2 is used as white pigment. कैसे यूज कर सकते हैं? white pigment, oil paints कौन से होते हैं? oil paints वो होते हैं, जिनसे poster painting होती है, जो बड़ी बड़ी painting नहीं होती है, जिसमें बहुत सारा color लेके वो एक board पे लगा देते हैं और फिर उसको brush से spread करते हैं, चारों तरफ, वे होते हैं oil paints हमारे, उनमें अलग सी shine आती है, सूखने के बाद भी वो ऐसे नहीं हो जाते हैं, जिसे faded हो color, उनमें different shines होती हैं, क्योंकि वो कैसे होते हैं, oil paints होते हैं, white pigment की तरह use करते हैं, और it is preferred over basic lead, क्योंकि वो एक poisonous compound है, it is preferred over basic lead acetate lead acetate अब lead acetate का formula क्या होता है, किसको पता है, जिसको पता है, वो नीचे लिखो, lead acetate होता है, lead acetate का formula क्या होता है, lead acetate होता है, PB, OH का twice, और क्या होता है, PB, CH3, C00 का twice, यह हो गया हमारा lead acetate और यह कैसा है? Poisonous compound है Because the compound of lead are poisonous Lead क्या होता है? हमारा lead poisonous होता है Because the compounds of lead are poisonous कैसे होते है? poisonous होते है कैसे होते है? poisonous तो यहाँ पर क्या खतम होता है? हमारा यहाँ पर हमारे यह वाला topic खतम होता है कौन साइट? टाइटेनियम डायोकसाइड क्या कि हमने method of preparation किये? General properties की जिसमें हमारी क्या include ही? Chemical properties और physical properties और फिर क्या क्या हमने uses जो हमारा titanium dioxide है वो कैसे use किया जाता है? अब इसमें जो हमारे कितने बचे? इसमें हमारे दो topics बचे? कौन कौन से बचे? एक तो V2O5 बचा क्या बचा एक तो V2O5 बच रहा है? और क्या बच रहा है? हमारा इसमें chromium oxide क्या बच रहा है? हमारा इसमें chromium oxide यह जो topic है यह करेंगे हम next time पे जिनके topic रह रहे हैं लास्ट वाले इसे include करके वो उसको cover कर लीजे cover कर लीजे और जो doubts है आपके जैसे ions में कैसे break करते हैं इसकी बहुत एक easy trick है मैं वो भी share करूँगी और हमारा क्या था? potassium permagnate में equivalent weight में हमने oxidation difference कैसे निकाला था? और जो भी आपके doubts हैं वो आप नीचे लिख दीजें हम सबका एक doubt की class बना देंगे अभी आप इसको note कर लीजे next time पे हम क्या करेंगे? हमारा next compound कौनसा? V2O5